Hello everyone, welcome to the video and welcome back to the channel बच्चों। This is science educator Akshay Kumar Upadhyay. इस सेशन में या इस वीडियो पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं how to solve sample paper, वो भी cbse का ऑफिशियल। मैं एक ईयर का आपको दिखाऊंगा और I will give you target at the end of the video बच्चों, सो दैट आप लोग भी कुछ टारगेट्स को कंप्लीट कर सको। तो लेट्स फाइंड आउट कि कैसे हम लोग पहले तो ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं क्वेश्चन पेपर, ठीक है। तो let's come to the screen. देखो बच्चों, आपका cbse का ऑफिशियल वेबसाइट है, that is C B S E G O V dot in. यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, इस वेबसाइट पर आ जाना है आप लोगों को, ठीक है। जैसी वेबसाइट पर आते हो बच्चों, यू कैन सी यहाँ पर एकेडमिक वेबसाइट लिखा हुआ है। Okay, let's click on this. अब यहाँ पर अगर आप देखो तो आपको cbse के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ, बहुत सारी चीजें देखने मिलेगी, बट उतना लेटर को देखने की जरूरत नहीं। आप सीधा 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 आ जाओगे सैंपल क्वेश्चन पेपर वाले पे। थोड़ा जूम इन कर लिया उन्हें, सैंपल क्वेश्चन पेपर। ओके, यहाँ पे आप लोगों को क्लास 12 और class 10 का ऑप्शन आ रहा है। देखो अच्छी चीज ये है कि आप लोगों को दोनों ही ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। तो what we will do is in this cases बच्चों, हम लोग class 10 वाले पार्ट uh, पर हम लोग क्लिक कर देंगे। अब आपका ये पेज ओपन हो चुका है। इसमें व्हाट यू कैन सी, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स के लिए चीजें दी गई है। ओके, देखो तो हम लोग क्या करेंगे, इसका सैंपल क्वेश्चन पेपर को ओपन कर लेंगे, ठीक है। अब ध्यान से देखना, यहाँ पर आपके सामने आपका सैंपल क्वेश्चन पेपर ओपन हो चुका है। इसको आप लोग यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। अभी के लिए मैं ये इसी वेबसाइट से डायरेक्टली बता रहा हूँ। तो हमारे पास में कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं बच्चों, उसको एक बार चेक करेंगे। देखो टोटल जो मार्क्स होने वाले हैं वो 80 मार्क्स के होने वाला है और जो टाइम मिलने वाला है आपको 3 आवर्स का। तो इसे हमेशा सॉल्व करते समय एक चीज दिमाग में आपको हमेशा रखना है कि आप 3 घंटे का टाइमर लगा के बैठोगे। मैं तो हमेशा बोलता हूं कि 3 घंटे से 20 मिनट कम का टाइमर लगा के बैठो और try to solve this paper. अगर आपका सिलेबस कंप्लीशन हो चुका है, नहीं भी हुआ है, at least try to solve those chapters के क्वेश्चंस जो आपने कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। इससे एक सेंस ऑफ आइडिया आप लोगों को मिलेगा कि आपको करना कौन से कौन से चैप्टर्स को है और कैसे करना है। पहली बात देखो, आपको पता है हमेशा ये cbse का जो भी पेपर है बच्चों, पांच सेक्शंस में डिवाइड होता है, ठीक है। इसमें आपका पहला सेक्शन है पूरा का पूरा ऑब्जेक्टिव टाइप है बच्चों। बी क्वेश्चन वाला जो बी सेक्शन होता है वो शॉर्ट आंसर्स के लिए होता है, इसमें 6 क्वेश्चंस होंगे आप लोगों को। देन उसके बाद में शॉर्ट आंसर्स के बाद में बच्चों फिर से 7 क्वेश्चंस होंगे शॉर्ट आंसर्स वाले, 3 मार्कर क्वेश्चन, 2 मार्कर क्वेश्चन, फिर 3 मार्कर क्वेश्चन। सेक्शन डी में 3 लॉन्ग आंसर्स होंगे बच्चों, इन्हें लॉन्ग क्वेश्चन भी बोल सकते हैं, 5 मार्क्स क्वेश्चंस भी बोल सकते हैं। देन सेक्शन ई जो होता है बच्चों, इसमें 3 केस बेस्ड क्वेश्चंस या फिर आप बोल सकते हो पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस हो सकता है, सोर्स बेस्ड क्वेश्चन हो सकता है, ये सब क्वेश्चंस इसमें इंक्लूडेड होते हैं। तो ये सब चीजें आप लोगों को यहाँ पे मेंशन्ड है, आपका पेपर पैटर्न यहाँ पे रेडी है, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट चीज ये याद रख लेना, 50% जो है बच्चों कॉम्पिटेंसी बेस्ड को अलाउड किया गया है, ये बहुत अच्छे से याद रखना। इसके लिए मैंने लास्ट वीडियो बताया था कि कैसे कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस को आपको डाउनलोड करके प्रैक्टिस करना है। अब यहाँ पर बच्चों आप लोग जब भी सॉल्व करो सेक्शन ए सेक्शन बी, ऐसे ही फ्लो में सॉल्व करो तो ज्यादा अच्छा है। वैसे पेपर के टाइम पे आप लोग चाहो तो आगे पीछे भी कर सकते हो, बट मैं हमेशा बोलता हूँ प्रेफर जो पैटर्न दिया हुआ है वैसे ही क्वेश्चन पेपर पहले अच्छे से रीड कर लो, ऊपर से नीचे तक पूरा जो आपका क्वेश्चन पेपर है एक बार रीड इट, ओके। जितना क्वेश्चन से सब रीड कर लिया आपने, समझो आपने यहां तक पूरा रीड कर लिया, ठीक है। Then come back again, question read कर लिया एक बार, ओके। अब आपको सॉल्व करना बैठना है इसको। सॉल्व करने के लिए आप लोगों को बच्चों एक पेपर पे section A, section B, section T, C जो भी है वो मेंशन करना है। तो देखो मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे ओपन करके रखा है।
तो यहाँ पर व्हाट यू कैन सी बच्चों कि आपका सेक्शन ए पहले लिखा हुआ है, ये आपका मार्किंग स्कीम है एक्चुअली, ओके, उसको अगर अच्छे से देखो आप लोग तो this is a marking scheme. तो यहाँ पे व्हाट यू कैन सी कि हर एक सेक्शन अच्छे से मेंशन्ड है। तो आप अपने आंसर शीट में भी जब मेंशन करोगे बच्चों तो आंसर को ठीक से मेंशन करना। अब देखो मैं क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन दिखाता हूँ आप लोगों को। इफ यू ऑब्जर्व बच्चों, यहाँ पे क्वेश्चन में क्या मेंशन्ड है, क्वेश्चन में मेंशन्ड है identify P Q and R in the following reaction, और आपको एबीसीडी ऑप्शन दिया है। अब बच्चे इसको एलोबरेट करते लिखते रहते हैं, बच्चे इतना टाइम नहीं होता आपके पास में टू एलोबरेट इट, तो आपको सिंपली क्या लिखना है, two to four A is the answer, A लिख दिया आपने। इसको एलोबरेट करना नहीं, इसको एक्सप्लेन करना नहीं है आप लोगों को। Then you can, uh, go with the second question. उसमें क्या पूछा है, बी में मैच द कॉलम्स पूछा है, तो एक बार मैच द कॉलम्स वाला पार्ट देख लो। जो आंसर है सिंपली उस आंसर को मेंशन करना है, कुछ और मेंशन नहीं करना है, सिंपली आप आंसर को मेंशन करोगे। तो ऐसे ही बच्चों आप जितने भी सेक्शंस में पढ़ोगे बच्चों, सब में आप लोगों को सिर्फ आंसर मेंशन करते हुए चलना है, उससे ज्यादा कुछ नहीं। I hope it is clear. तो जब आप लोग मेंशन कर रहे हो बच्चों, आंसर को मेंशन करो, और सिमिलरली आपका समझो यहां तक, अभी देखो यहां तक 16 तक आप लोगों के एमसीक्यूज है, इसके बाद में ये पूरा एआरक्यूज है, इसे एजर्शन एंड रीजन कहते हैं, ठीक है। उसमें भी सिर्फ आंसर ही मेंशन करना है, कुछ और मेंशन नहीं करना है। तो जब भी आप क्वेश्चंस का आंसर सॉल्व कर रहे हो, ओके, ऑब्जेक्टिव केस में बच्चों आप लोगों को हमेशा आंसर को ही मेंशन करना है, क्वेश्चन मेंशन करना नहीं है। I hope it is clear. अब यही सेम चीज मैं आपके, अ, इसके बारे में भी कह सकता हूँ बच्चों, अगर आप क्वेश्चंस को आगे बढ़ाओ, ओके, तो व्हाट यू कैन सी कि इन क्वेश्चंस में, ओके, ये तो हो जाएंगे हमारे 20 क्वेश्चंस पहले वाले, तो इसे आगे स्क्रॉल कर लेते हैं। अब सेक्शन बी में, अ, 2 मार्कर क्वेश्चन है सब, तो 2 मार्कर क्वेश्चंस को भी आइडेंटिफाई करोगे आप पहले कि कौन से 2 मार्कर क्वेश्चन है, और उनको मेंशन करते समय भी बच्चों be very precise, okay, be very precise अपने आंसर्स के साथ में। अब कैसे प्रिसाइज होना है सर, देखो यहाँ पे तो जितना क्वेश्चन पूछा गया उतना आंसर लिखा है। ए पार्ट दो पार्ट में डिवाइडेड है, ए एंड बी, उतना प्रिसाइसली कर दो और अच्छे से ध्यान दो आप बच्चों, जो भी चीजें आप मेंशन करते हो उसका ब्रेकडाउन यहाँ पे दिया हुआ है। तो मार्किंग स्कीम को भी एक बार चेक कर लेना बच्चों बिफोर आंसरिंग, ओके। आप लोगों को समझ में आएगा कि कोई भी पर्टिकुलर क्वेश्चन है उसको कितना अच्छे से आप ब्रेकडाउन करके लिख सकते हो। तो हर क्वेश्चन के लिए बच्चों आपके पास मार्किंग स्कीम है। अगर ए पॉइंट है, बी पॉइंट है, अगर आप उसको मेंशन करोगे तो देखो उसी के हिसाब से आपको half marks, half marks, half marks मिलाकर 2 मार्क्स मिलने वाले हैं यहाँ पे, राइट। तो अब हमेशा याद रख लेना बच्चों, जब भी आप सॉल्व करने बैठ रहे हो आप सम्स को, अ, सॉरी आंसर्स को ब्रेक डाउन करो, बट ज्यादा एलोबरेट ना करो, जितना पूछा गया उतने आंसर देना, उससे ज्यादा आंसर देना नहीं है। अगर आप चाहते हो कि मैं टॉपर, अ, पेपर का भी डिस्कशन करूं बच्चों, we can do that also. आप इस, अ, वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख देना अगर आप चाहते हो कि टॉपर के जो शीट है उसका ब्रेकडाउन बताओ सर कि उन्होंने कैसा लिखा है और उसमें आपको क्या चीज़ें लगती है ऐड करनी चाहिए या फिर आप क्या चीज़ें ऐड कर सकते हो, ये भी मैं आप लोगों को ब्रेकडाउन करके बता दूंगा। आपसे, अ, कमेंट में लिख देना टॉपर्स ब्रेकडाउन, ठीक है, आई will, uh, do that also. तो देखो यहाँ पे 2 मार्क का फिर से क्वेश्चन है, तो दो चीजें, स्ट्रक्चर एंड फंक्शन पूछा तो स्ट्रक्चर के लिए 1 मार्क मिल जाएगा यहाँ से, दोनों के half half marks, okay, half और इसके हाफ मार्क्स, सिमिलरली हाफ इसके मार्क्स और हाफ इसके मार्क्स, जिससे 2 मार्कर क्वेश्चन, 2 मार्कर क्वेश्चन बनता है। हमेशा मैं बोलता हूँ बच्चों सब पॉइंट्स में डिवाइड कर रहे हो तो 2 मार्क के लिए 4 पॉइंट्स लिखो, सब पॉइंट्स, मैंने बोला बहुत डिटेल में सब पॉइंट्स बनाओ बस।
I hope इतना पार्ट क्लियर है। तो सभी आंसर अगर आप टू मार्क के देखो बच्चों उसी हिसाब से मेंशन्ड है जिसमें point five marks goes to one point, okay, one valid point के लिए पॉइंट फाइव मार्क्स मिल रहा है आप लोगों को, ठीक है। न्यूमेरिकल है तो उसमें डायरेक्टली आप सम सॉल्व करोगे, जो उसका लास्ट वाला पार्ट है उसको आप लोगों को डायरेक्टली टू मार्क्स मिले, तो उसमें कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। स्टेप्स के मार्क्स एज सच इतने नहीं मिलते, जब टू मार्क का क्वेश्चन होता है तो आप लोगों को सीधा सम्स के ऊपर आ जाना है, ठीक है। आप मेंशन करो आंसर को और आंसर को मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो ऐसे आप लोगों को सैंपल क्वेश्चन पेपर करना है बच्चों, केस बेस्ड क्वेश्चंस क्यों ना हो, कोई भी टाइप के, कोई सेक्शन सी है, थ्री मार्क क्वेश्चन है, प्रिसाइजली आंसर करो, प्रिसाइजली। अगर जैसे इस क्वेश्चन को अगर आप देखो तो इसमें पहले वाला बहुत डिटेल्ड है but still it will count one mark only, है ना, यहाँ पर, ओके। और उसमें अगर आपने तीन पॉइंट्स में ब्रेक डाउन कर दिया तो वो थ्री, थ्री पॉइंट्स के हिसाब से तीन पॉइंट्स मिलेंगे, तो थ्री मार्क्स मिल गया आपको इस क्वेश्चन के लिए। और अगर आप इसके साथ जा रहे हो बच्चों तो यहाँ पे वन मार्क्स आपको एक्सप्लेन करने के लिए और वन वन मार्क आपके केमिकल रिएक्शंस को ब्रेक डाउन करने के लिए। लेकिन हमेशा याद रख लेना यहाँ पे जो स्टेट्स वगैरह मेंशन्ड है उन सबके भी मार्क्स होते हैं बच्चों, तो प्लीज उस पर ध्यान दिया करो कि आप हमेशा स्टेट्स को मेंशन जरूर करो, ओके। तो क्वेश्चन आपका रहता है कि सर होगा कि नहीं होगा, टॉपर्स क्वेश्चन पेपर डिस्कशन में ये भी हम लोग कर लेंगे। तो I hope it is clear. तो जब भी क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हो बच्चों, सेट अ टाइमर। मैंने क्या बोला, कुछ चीजें मैंने बोली उसके ऊपर एक बार ध्यान देंगे हम लोग। हम लोग क्या करेंगे बच्चों, विल सेट टाइमर। सबसे पहले हम लोग सेट करेंगे टाइमर। जितने आवर्स का पेपर है बच्चों उतने आवर्स का टाइमर सेट करेंगे, राइट। तो थ्री आवर्स का पेपर है तो थ्री आवर्स का टाइमर सेट करेंगे और उस टाइमर में हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। उस टाइमर के हिसाब से हम लोग सॉल्व करेंगे पेपर को। एंड then self evaluate करना है, सेल्फ इवेल्युएट करना है, सेल्फ इवेल्युएट करके खुद को मार्क्स दोगे। और खुद के मार्क्स इतने काटो ना बच्चों कि खुद को ही लगे यार मैं इतने मार्क्स क्यों काट रहा हूँ। और किसके थ्रू आप वेरीफाई करोगे बच्चों, वेरिफिकेशन के लिए आप इसका आंसर कीज देख सकते हो, ओके, जिसे एमएस भी कहते हैं, मार्किंग स्कीम भी कहते हैं, ओके, इसके थ्रू आप लोग देख सकते हो, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, राइट है। तो I hope जो भी मैंने अभी बताया बच्चों आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। इस सेशन के बाद में कोशिश करना आप लोग कि सैंपल क्वेश्चन पेपर लो ऑफिशियल वेबसाइट से, इस ईयर का, इसके पहले के ईयर का, और try to solve it. Then MS से वेरीफाई करो मार्क्स और चेक करो आपको कितने मार्क्स मिल रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ बच्चों इस कमेंट, इस वीडियो के कमेंट में बच्चों आपके स्कोर्स भी मेंशन हो, ओके, आउट ऑफ एटी आपको कितने मिले हैं, ओके। तो I will be very happy to see your scores. और अगर अच्छे नहीं आए तो दो तीन बार देंगे बच्चों पेपर और आ जाएंगे, ठीक है। तो I hope बच्चों आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा और आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर लगा है बच्चों तो लाइक कर देना वीडियो को, शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ में, so that they can also start solving sample papers. Okay, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, this Akshay signing off, bye bye.
Keep imbibing.